दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे definitions section three HinduMarriageAct में जो गिवन है, और ये आपको डेफिनेशंस जो है बहुत बार पूछी जा सकती है एग्जाम में, तो बहुत अच्छे से आपको इसको समझने की रिक्वायरमेंट है। साथ ही हम सेक्शन 4 भी डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में, जो कि बहुत एक बेसिक सा है, जहाँ पर ये बताया गया है कि ये जो HinduMarriageAct है ये बाकी एक्ट के ऊपर या बाकी जो जब ये बना था कानून, जो उस टाइम के प्रिवलेंट कस्टम्स थे या प्रैक्टिसेस थी, कैसे उसको ये ओवरराइड करता है। तो आइए डायरेक्ट हम बेयर एक्ट से पढ़ते हैं। तो देखिए, बेयर एक्ट में सेक्शन 3 हमारे, हमारे पास आ गया यहाँ पर definitions. In this act unless and unless the context otherwise requires. अब देखिए सबसे पहली चीज़ क्या है जो आपको एग्जाम में पूछी जाएगी, कस्टम और यूसेज। कस्टम और यूसेज क्या है ये पूछेगा। तो ये एक कोई भी रूल है जो कि कॉन्टीन्यूसली चलता आ रहा है, यूनिफॉर्मली ऑब्जर्व किया जा रहा है। कोई भी कस्टम, कोई भी प्रैक्टिस, कोई भी यूसेज बहुत लंबे टाइम से चलनी चाहिए कॉन्टीन्यूसली और यूनिफॉर्मली, ठीक है। तो इसमें तीन चीज़ें हैं, लॉन्ग टाइम मीन्स काफ़ी लंबे टाइम से कॉन्टीन्यूसली चलना चाहिए, और यूनिफॉर्मली मीन्स हर जगह वो चल रहा है, तभी उसको कस्टम या यूसेज हम बोलेंगे। Has obtained the law of, ये जो फोर्स ऑफ लॉ है, मीन्स एक तरह से जो हमारी प्रैक्टिसेस बन चुकी हैं वो एक तरह से कानून बन चुका है वहाँ पर। Among Hindus in any local area, tribe, community, group और फैमिली, ठीक है। तो किसी भी लोकल एरिया में कोई ट्राइब है, कम्युनिटी है, ग्रुप है, कोई फैमिली है, कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस जो काफ़ी टाइम से यूनिफॉर्मली चलती आ रही है और वो वहाँ पर एक कानून वाली फील है कि यही कानून है, मे बी कहीं लिखा हुआ नहीं है बट एक प्रैक्टिसेस ऐसी बन गई है कि यही कानून है, ऐसा ही होगा, उसको हम बोलेंगे कस्टम एंड यूसेज। प्रोवाइजो क्या लिखा है इसमें, provided that the rule is certain, certain होना चाहिए, अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए और पब्लिक पॉलिसी के अपोज नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट हो गया तो उसको हम कस्टम या यूसेज नहीं मानेंगे as per section 3 of HinduMarriageAct, ठीक है। प्रोवाइड, प्रोवाइजो एक और क्या है इसमें, that in case of a rule applicable only to a family, अगर सिर्फ एक फैमिली के लिए ही वो रूल एप्लीकेबल है तो वो डिसकंटिन्यू नहीं होना चाहिए रूल, उस फैमिली में वो कॉन्टिन्यूस होना चाहिए, तभी वो कस्टम और यूसेज आ सकता है। तो मो-, मोटी बातें आपको क्या इसमें ध्यान रखनी है कि कॉन्टिन्यूस होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए, लॉन्ग टाइम से चलते आना चाहिए, एक कानून वाली फील होनी चाहिए हिंदुओं में, किसी भी एक लोकल एरिया में, ट्राइब हो, कम्युनिटी हो, ग्रुप हो या फैमिली हो। अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए, सर्टेन होना चाहिए, पता होना चाहिए कि क्या है ये, क्या प्रैक्टिस है, कैसे करनी है, और पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट ना हो, और कॉन्टिन्यूस चले अगर वो किसी एक फैमिली के लिए भी है। तो फर्स्ट क्लॉज में, एक क्लॉज में जो था डेफिनेशन हमने अभी पढ़ी। अब इसके बाद है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बहुत बेसिक है, इसमें है कि किसी भी एरिया में जहाँ पर जो भी एरिया होगा वहाँ पर जो सिटी की, अ, उस सिटी की सिविल कोर्ट है या प्रिंसिपल सिविल कोर्ट है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में, उसको हम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बोलेंगे। या फिर कोई भी ऐसी कोर्ट जिसको, अ, जो स्टेट गवर्नमेंट है उसने बाय नोटिफिकेशन ऑफिशियल गैजेट में बताया गया है कि ये आपकी, अ, जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होगी, ठीक है। सी, सी क्लॉज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें दो चीज़ें हैं, full blood and half blood.
इसको बहुत ध्यान से समझना है आपको। Two person are said to be related to each other by full blood. Full blood में कब होंगे? When they are descendant from a common ancestor and same wife. ठीक है, जब वाइफ भी सेम है और एंसेस्टर भी कॉमन है तब हम बोलेंगे उन दो पर्सन्स को कि वो Full Blood से रिलेटेड है। ठीक है, वाइफ भी सेम, एंसेस्टर भी सेम। और हाफ ब्लड कब बोलेंगे? जब एंसेस्टर तो कॉमन है बट वाइफ्स डिफरेंट है, तो उसको हम बोलेंगे हाफ ब्लड। मीन्स एक पर्स, एक मैन है, उसने एक दो, दो शादियां की, पहली वाइफ से एक बच्चा, दूसरी वाइफ से एक बच्चा, वो दोनों बच्चे जो है आपस में हाफ ब्लड हम बोलेंगे कि वो रिलेटेड है हाफ ब्लड। बट एक ही वाइफ से दोनों बच्चे हो तो हम उसको बोलेंगे Full Blood. इसके बाद है यूट्रिन ब्लड। यूट्रिन ब्लड कब होगा? डी क्लॉज में है, two person are said to be related to each other by uterine blood when they are descended from a common ancestress. अब कॉमन एंसेस्ट्रेस बोला है बट बाय डिफरेंट हस्बैंड्स। एक लेडी की, एक लेडी ने दो शादियां की, पहले हस्बैंड से एक बच्चा था, दूसरे हस्बैंड से दूसरा बच्चा था, उसको हम बोलेंगे उन दोनों बच्चों को कि वो यूट्रिन ब्लड से एक तरह से रिलेटेड है। एक्सप्लेनेशन में क्या बोला? Ancestor includes father, ancestors the mother. ठीक है, बेसिक। ई में क्या बोला है? प्रिस्क्राइब्ड का मतलब है जहां पर भी, आ, एक्ट में हमें प्रिस्क्राइब्ड वर्ड मिलेगा तो उसका मतलब है prescribed by rules made under this act. तो बहुत जनरल डेफिनेशन है, बस आपको याद रखना है अगर प्रिस्क्राइब्ड का मतलब अगर पूछा जाता है तो प्रिस्क्राइब्ड बाय रूल्स है, कहीं पर भी कोई भी रूल्स है उसके अंदर जो भी चीज़ मेंशन है उसको हम बोलेंगे प्रिस्क्राइब्ड। Now F clause, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें स्पिंदा रिलेशनशिप की बात की है। डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं स्पिंदा रिलेशनशिप क्या है, कौन से स्पिंदा रिलेशन में होंगे दो लोग, तो उसके बारे में एफ क्लॉज में बहुत अच्छे से ये बताया गया है। Spinda relationship with reference to any person extends as far as third generation inclusive in the line of ascent through the mother. तो ये याद रखना है, अगर मदर वाली तरफ से जाना है तो तीन जनरेशन तक इंक्लूडिंग मदर, तो मदर, उसके बाद ये मदर को तो हम फर्स्ट मानेंगे, फिर सेकंड जनरेशन और फिर ये थर्ड जनरेशन। तो मदर को इंक्लूड करते हुए स्पिंदा रिलेशन कौन से होंगे? ये जो लाइन है मदर, मदर की मदर मान लो या मदर के फादर वाली वो जो हो गई उसके ऊपर एक और, तो मदर की तरफ से अगर जाएंगे तो तीन जनरेशन देखनी है, और यही चीज़ अगर फादर की तरफ से जाएंगे तो पांच जनरेशन जो होंगी, असेंट मीन्स ऊपर की तरफ, ऊपर वाली पीढ़ियां जिसे हम बोलते हैं। The line being traced upwards, जो मैंने बताया आपको, in each case from the person concerned who is to be counted as the first generation. तो ये बहुत बार क्वेश्चन आता है कि मदर की तरफ से अगर हमें लाइन ऑफ असेंट देखना हो तो कितनी जनरेशन? तीन जनरेशन। फादर की तरफ से पांच जनरेशन, और फादर या मदर जिसकी भी हम, अ, लाइन ऑफ असेंट को ट्रेस कर रहे हैं उसको इंक्लूड करोगे, उस पर्सन को आप फादर या मदर को फर्स्ट जनरेशन काउंट करोगे। ठीक है, तो ये मैंने जब बनाई है पिक्चर, मदर फर्स्ट होगी, उसके ऊपर सेकंड, उसके ऊपर थर्ड। तो स्पिंदा रिलेशनशिप के लिए आपको एक तो ये लाइन ऑफ असेंट समझना है, मदर की तरफ से तीन, फादर की तरफ से पांच। ठीक है, अच्छा इसके बाद सेकंड इसका सब क्लॉज क्या बोलता है, two person are said to be spindas of each other if one is lineal ascendant of the other within the limits of spinda relationship. कहता है कि दो पर्सन्स को स्पिंदास हम कब बोलेंगे कि वो स्पिंदा रिलेशनशिप के अंडर है, जब एक जो हो दूसरे का लीनियल असेंडेंट हो, मीन्स ऊपर वाली लाइन में कहीं पर दूसरा वाला जो है लाई करता हो, जो भी हमने लिमिट्स बताई है। मान लो ए एंड बी है, ठीक है, दो लोग हैं, ये फादर की तरफ से अगर हम देखें तो लीनियल असेंडेंट बनता है बी, और फादर की तरफ से देखें तो चौथी जनरेशन में आ जाता है, तो ए और बी जो है स्पिंदा रिलेशनशिप में आ जाएँगे। मदर की तरफ से अगर चौथे में है तो वो स्पिंदा नहीं कहलाएँगे, क्योंकि मदर वाली जो है तीन जनरेशन तक ही हमें लिमिट रखना है अपने आप को, ठीक है। तो या तो ये हो, और if they have a common lineal ascendant who is within the limits of spinda relationship with reference to each of them, या फिर इन दोनों का कोई कॉमन लीनियल असेंडेंट जो है वो स्पिंदा रिलेशनशिप में उस लाइन पे कहीं ना कहीं लाई करता हो, ठीक है। अब इसके लिए अगर एक बार अगर हम देखें, मान लीजिए ए और बी की बात करें, ठीक है, अब ए की जनरेशन फादर की तरफ से देखें, ठीक है, तो ए की चौथी जनरेशन में मान लीजिए फोर्थ जनरेशन में कहीं पर बी जो था लाई करता था, बट डायरेक्टली नहीं करता था। फोर्थ जनरेशन पे जो भी पर्सन था, मान लो उसका बेटा जो था वो बी था, तो इसका मतलब बी का असेंडेंट और ए का असेंडेंट एक ही लीनियल असेंडेंट बन गए, स्पिंदा रिलेशनशिप में है, तो ए और बी को भी हम बोलेंगे कि वो स्पिंदा रिलेशनशिप में है। या तो वो डायरेक्ट उस लाइन पे ही लाई करते हो दोनों, या फिर लाइन के आजू बाजू लाई करते हो, दोनों के एंसेस्टर जो है वो उस लाइन पे लाई करते हो, कॉमन लीनियल असेंडेंट जो हम बोलते हैं, तो भी वो स्पिंदा रिलेशनशिप में होंगे, राइट। तो स्पिंदा रिलेशनशिप एक तरह से आपको क्या बताता है कि एक ही पीढ़ी का पर्सन हो, मतलब एक ही पीढ़ी में दो लोग हो तो वो स्पिंदा रिलेशनशिप होंगे। पीढ़ियां कब तक देखनी है, मदर की तरफ से तीन, फादर की तरफ से पाँच। उस पीढ़ी में उस लाइन पे हो कहीं पर, जैसे फादर, फादर के फादर, फादर के फादर, ग्रेट ग्रैंडफादर, ऐसे चलते जाएँगे पाँच जनरेशन तक। या फिर उस फादर जो ग्रेट ग्रैंडफादर है उनके थोड़ा बहुत इधर उधर मान लो उनके बच्चे हो गए, वो भी स्पिंदा रिलेशनशिप में कहलाएँगे, राइट। तो ये एफ क्लॉज जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है स्पिंदा रिलेशनशिप में। आगे है डिग्रीज ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारा जो एक्ट है हमारा HinduMarriageAct कि किन दो लोगों की शादी हो सकती है, उसके लिए आपको स्पिंदास बहुत अच्छे से समझ आना चाहिए, प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप भी बहुत अच्छे से समझ आना चाहिए। तब जब हम सेक्शन फाइव डिस्कस करेंगे तब आपको ये पता लगेगा कि स्पिंदास क्या है, प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप कैसे हम बोलेंगे कि उनके बीच में जो मैरिज है वो वैलिड नहीं है, वो वॉइड है, राइट। तो जी क्लॉज क्या बोलता है, two person are said to be within degrees of prohibited relationship. Prohibited relationship मतलब जिनका रिलेशनशिप नहीं हो सकता।
ठीक है, उसके ऊपर ऑब्स्ट्रक्शन रहेगी। तो दो लोग कब डिग्रीज ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में आएंगे? पहला क्या बोलता है, one is lineal ascendant of the other, अगर एक जो है दूसरे का लीनियल असेंडेंट है, मीन्स एक जो है दूसरे का पीढ़ी में ऊपर की तरफ कहीं लाई करता है। दूसरा सेकंड इसका सब क्लॉज क्या बोलता है, if one was the wife और husband of the lineal ascendant और डिसेंडेंट ऑफ the other, एक जो है दूसरे का या तो वाइफ है या हस्बैंड है, किसका, उसके ऊपर वाली पीढ़ी में किसी का या नीचे वाली पीढ़ी में किसी का, ठीक है। पर्सन ए मान लीजिए ये है, इसके ऊपर वाली पीढ़ी मान लो बी है, नीचे वाली पीढ़ी मान लो सी है, तो जो ए है वो बी का जो भी स्पाउस होगा, ठीक है, या फिर सी का जो स्पाउस होगा, इन दोनों के साथ ए जो है प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में होगा, ठीक है। इन दोनों का रिलेशनशिप जो होगा वो प्रोहिबिटेड डिग्री में आएगा, मींस नहीं हो सकता इनका रिलेशन। थर्ड क्या बोल रहा है, if one was the wife of the, कहता एक जो है वाइफ है किसकी, ब्रदर की, ब्रदर की वाइफ के साथ कोई रिलेशन नहीं हो सकता, फादर की वाइफ के साथ, मदर्स ब्रदर, मदर्स का ब्रदर, मदर का ब्रदर मतलब मामा, तो मामा की वाइफ जो है उसके साथ नहीं हो सकता, ग्रैंडफादर की वाइफ के साथ नहीं हो सकता, ग्रैंड मदर्स ब्रदर, दादी का भाई, उसके भाई की वाइफ के साथ भी कोई रिलेशन नहीं हो सकता। तो अगर एक वाइफ है, उसके जो भी पर्सन है, मान लो ए पर्सन है, इसके भाई की वाइफ के साथ नहीं इसका रिलेशन हो सकता, फादर की वाइफ के साथ नहीं हो सकता, मामा की वाइफ के साथ नहीं हो सकता, ग्रैंडफादर की वाइफ के साथ और ग्रैंड मदर का जो भाई होगा उसकी वाइफ के साथ भी कोई रिलेशन नहीं हो सकता, ये भी प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में आता है। फोर्थ सब क्लॉज क्या बोलता है, if two are brother and sister, अगर दो जो है वो आपस में भाई बहन है उनका रिलेशनशिप नहीं हो सकता। अंकल एंड नीस, जैसे चाचा और भतीजी हो गए, आंट एंड नेफ्यू जैसे बुआ एंड भतीजा, और children of brother and sister और टू ब्रदर्स और टू सिस्टर्स, दो सिस्टर्स के बच्चे हैं वो भी नहीं कर सकते आपस में शादी, या मीन्स प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में है। दो ब्रदर्स के बच्चे या एक ब्रदर दूसरी सिस्टर, उनके आपस में बच्चे भी नहीं किसी भी तरह के रिलेशनशिप में HinduMarriageAct में नहीं आ सकते। एक्सप्लेनेशन क्या दी हुई है इसमें आपको समझना है, जो रिलेशनशिप है वो हाफ ब्लड से हो या यूट्रिन ब्लड से हो या Full Blood से हो, सारे रिलेशनशिप जो भी हमने प्रोहिबिटेड डिग्री की बात की है या Sapindas की बात की है, वो हाफ ब्लड हो, यूट्रिन ब्लड हो, Full Blood हो, सारी जगह एप्लीकेबल होगा। इलेजिटिमेट हो या लेजिटिमेट हो वहाँ पर भी एप्लीकेबल होगा। या फिर एडॉप्शन से हो या ब्लड से हो रिलेशन, बाद में मान लो एडॉप्शन कर ली, किसी ने अडॉप्ट कर लिया और उसके बाद बोला ये तो हमारा खून का रिश्ता नहीं है, ऐसा नहीं है, एडॉप्शन से भी है तो भी ये सारे जो हमने अभी पढ़े हैं Sapindas और प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप वाले जो क्लॉजेस वो हर जगह एप्लीकेबल है। तो ये भी बहुत अच्छे से याद रखना है आपको कि एक्सप्लेनेशन में ये मेंशन है, राइट। अब आ गया हमारा सेक्शन फोर, सेक्शन थ्री खत्म हो गया। सेक्शन फोर बहुत बेसिक सा है, बहुत छोटा सा है, क्वेश्चन भी बहुत ही कम बनते हैं इसमें। इसमें बोला जब HinduMarriageAct आया था उस टाइम पे जो भी टेक्स्ट या कोई रूल था या कोई इंटरप्रिटेशन थी या कोई भी कस्टम यूसेज था, ठीक है, अगर उसमें किसी भी मैटर पे यहाँ पर हमने HinduMarriageAct पे लॉ बना दिया है तो ये लॉ ही एप्लीकेबल होगा, वो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। मान लो शादी का कस्टम था और शादी के ऊपर लॉ बन गया, तो इसका मतलब है शादी के ऊपर जो भी कस्टम यूसेज थे वो ख़त्म हो जाएंगे और यहाँ पर जो प्रोविज़न बने हुए हैं इस एक्ट में वो ही एप्लीकेबल होंगे। बी क्लॉज क्या बोलता है कि जो भी वहाँ पर उस टाइम लॉ था, किसी भी तरह का कोई भी लॉ था, वो भी सारे ख़त्म हो जाएंगे अगर वो इनकंसिस्टेंट है जो हमने यहाँ पर प्रोविज़न बनाए हैं। मान लो शादी का प्रोविज़न पहले भी था, शादी का प्रोविज़न अभी भी है, बट वो इनकंसिस्टेंट था पहले, तो वो अब सीज हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो ये ओवरराइडिंग इफेक्ट है कि जो भी चीज़ें पहले चल रही थी ये एक्ट उसको ओवरराइड कर देगा, मीन्स उसको ख़त्म करके यहाँ पर नए जो प्रोविजंस बने हैं यही फॉलो होंगे, कोई इनकंसिस्टेंसी है तो भी यही फॉलो होगा। तो ये सेक्शन 3 और सेक्शन 4 है। सेक्शन 3 बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको आगे भी आ, उसके बेस पे ही आ, समझना है पूरे एक्ट को, बहुत अच्छे से आपको पढ़ना है। और इन केस अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, आप हमें क्वेरी भेज सकते हो और हम ट्राई करेंगे अपनी पूरी बेस्ट आपको जो भी होगा बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन देने की। Thank you very much.